Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce Classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आप लोगों के बीच आ गया हूं employment and unemployment का सेकंड वीडियो को लेकर के, ठीक है। देखिए, इसमें हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ workforce, मतलब जो workforce है वो किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटेड है, है ना, अर्बन एरियाज में कितने, रूरल एरियाज में कितने, है ना। फिर हम लोग बात करेंगे कि मेल फीमेल उनका डिस्ट्रीब्यूशन कितना है, उनका पार्टिसिपेशन कितना है workforce में, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ डिस्कस करेंगे casualisation and informalisation of workforce क्या होता है, उसके बारे में कॉन्सेप्ट हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो <clears throat> चलिए देखिए, आज का पहला क्या हमारा है, distribution of the workforce as self employed and hired, right. देखिए, जो वर्कर्स होते हैं वो या तो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं या हायर्ड होते हैं। इसके बारे में पहले ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं, है ना। तो अगर सेल्फ एम्प्लॉयड की बात करें, है ना, तो उसका मतलब क्या होता है, जो खुद के अपने बिजनेस को रन कर रहे हैं, है ना। और वहीं हायर्ड जो दूसरों के लिए काम करता है, जहां पे उसे कोई कंपनी वगैरह के द्वारा हायर किया जाता है, ठीक है। तो अगर हम लोग इंडिया में बात करें, ये याद रखिएगा जितने भी डेटा मैं बता रहा हूं 2017-18 का डेटा है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंगली कहता है अर्बन वर्कर्स जो हैं वो 61.7% जो है वो हायर्ड वर्कर हैं, ठीक है। वहीं 38.3% जो है वो क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स हैं। मतलब अर्बन एरिया में हायर्ड वर्कर ज्यादा है। बट अगर रूरल वर्कर्स की बात करें तो 42.2% हायर्ड है, जबकि 57.8% क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयड है। यहां से एक कंक्लूजन क्या मिला कि जो अर्बन एरिया है वहां पे ज्यादातर लोग जो है वो हायर्ड हैं, मतलब किसी कंपनी में काम कर रहे हैं, किसी फैक्ट्री में उसे हायर किया गया है, ठीक है। जबकि रूरल एरियाज में हायर्ड कम हो रहे हैं, क्योंकि देखिए रूरल एरियाज में बहुत सारे इंडस्ट्रीज नहीं होते, कंपनीज नहीं होते हैं, तो उन लोग हायर कम होते, वो लोग सेल्फ एम्प्लॉयड वर्क ज्यादा करते हैं, ठीक है। अब अगर बात करें इसी को मेल फीमेल के तौर पे, तो देखिए मेल जो है 47.7% मेल है जो कि हायर्ड हैं, जबकि 52.3% जो लोग हैं वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। फीमेल की बात करें तो हायर्ड 48.1% जबकि 51.9%। इसमें बहुत ज्यादा डिफरेंसेस नहीं है, ठीक है। मेल भी लगभग उतना ही हायर्ड है, फीमेल भी लगभग उतना ही है, ठीक है।
अब अगर बात करें ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर और distribution of workforce by industry, देखिए हर इकोनॉमी में तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, ठीक है। प्राइमरी सेक्टर मतलब एग्रीकल्चर, है ना, एनिमल हस्बेंड्री, हॉर्टिकल्चर, वो सब related activity. Secondary sector industrial sector हो गया, टर्शियरी सेक्टर सर्विस सेक्टर हो गया, ठीक है। तो अगर उस हिसाब से देखा जाए तो इंडिया का 43.8% workforce जो है, ठीक है, वो कहां पे है? वो है हमारा प्राइमरी सेक्टर में, जबकि 24.7% लोग कहां पे है? सेकेंडरी सेक्टर से रिलेटेड है, और 31.5% टर्शियरी सेक्टर में। मतलब यहां से कंक्लूजन है कि heavy dependence on primary sector है, ज्यादातर लोग जो हैं वो प्राइमरी सेक्टर पे इंगेज्ड है, और अगर किसी भी देश में ज्यादातर workforce अगर प्राइमरी सेक्टर से रिलेटेड है तो जनरली कहा जाता है कि इकोनॉमी बैकवर्ड है। तो ये बैकवर्डनेस के एक प्रकार से साइन है, ठीक है। और क्या है, अब अगर हम लोग इसको रूरल अर्बन एरियाज के तौर पे देखें तो रूरल एरिया में 58.5% लोग प्राइमरी सेक्टर में ही डिपेंडेंट हैं, जबकि 19.5% सेकेंडरी, वहीं 22% लगभग टर्शियरी सेक्टर में, ठीक है। बट अर्बन सेक्टर में बड़ा ही गजब का चेंजेस है, सबसे कम डिपेंडेंसी होता है प्राइमरी सेक्टर में, क्योंकि शहरी क्षेत्र में बहुत ज्यादा एग्रीकल्चरल एक्टिविटी कहाँ होता है, है ना। इंडस्ट्री में 28.9%, टर्शियरी सेक्टर मतलब सर्विस सेक्टर में सबसे ज्यादा workforce पाया जाता है, कहां पे? अर्बन में, ठीक है। अगर हम लोग बात करें मेल फीमेल के बेसिस पे, जेंडर बेसिस पे देखें, ठीक है, तो मेल वर्कर्स की अगर बात हो तो लगभग 45% जो है वो प्राइमरी सेक्टर से रिलेटेड है, 19.1% सेकेंडरी सेक्टर में है, 25.3% टर्शियरी सेक्टर में है, और बाकी कुछ अदर एक्टिविटी करते हैं वो 10.6% है। फीमेल वर्कर जो है उनका भी लगभग उसी प्रकार का टेंडेंसी है, बस 57.3% प्राइमरी में, 49, 14.9% सेकेंडरी, 18.9% टर्शियरी और अदर में 9.6। बहुत ज्यादा डिफरेंसेस यहाँ पे नहीं है, ठीक है। अगर हम लोग देखें ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर में क्या चेंजेस आया है फ्रॉम इंडिपेंडेंस टू 1718, है ना, तो देखिए प्राइमरी सेक्टर में जो workforce था 1950 टू 51 में वो 17.7% था, जो कि घटा है।
तो मतलब सुधार हो रहा है इकोनॉमी में, है ना, क्योंकि देखिए प्राइमरी सेक्टर से workforce अगर मूव कर रहा है सेकेंडरी और टर्शियरी, तो मतलब है कि वहां पे डेवलपमेंट हो रहा है। अभी मैंने कहा था ना कि अगर प्राइमरी सेक्टर में मैक्सिमम पॉपुलेशन इंगेज्ड है तो वो बैकवर्डनेस दिखाता है उस इकोनॉमी का, ठीक है। अब अगर सेकेंडरी सेक्टर की बात करें तो ये इसका पोर्शन पहले से बढ़ा है, टर्शियरी सेक्टर का भी बढ़ा है, घटा सिर्फ किसका है, प्राइमरी सेक्टर का। तो ये डेवलपमेंट का एक प्रकार से साइन है, ठीक है। अब बात करते हैं casualisation and informalisation of workers. देखिए कैजुअलाइजेशन का मतलब होता है refers to a situation when percentage of casually hired workers. Casual workers कौन से होते हैं, बताया था पहले मैंने, है ना, जो डेली वेजर्स होते हैं, राइट, जो क्या होते हैं, डेली वेजर्स होते हैं, है ना, वो लोग कैजुअल वर्कर होते हैं, क्लियर है। तो कैजुअलाइजेशन का मतलब होता है percentage casually hired worker in the total workforce tend to rise over time. अगर किसी इकोनॉमी में कैजुअल वर्कर्स बढ़ रहे हों, लगातार बढ़ रहे हैं, ठीक है, तो वो हो रहा है कैजुअलाइजेशन। याद रखिएगा, डेली वेजर्स की संख्या बढ़ रही है, मतलब उसकी परसेंटेज बढ़ रही है, इसका क्या मतलब हुआ, कैजुअलाइजेशन, ठीक है। वहीं अगर बात करें इनफॉर्मलाइजेशन का मतलब, तो कहता है इसका मतलब है कि सिचुएशन जब percentage of workforce in formal sector tend to decline and that in, in the informal sector tend to rise. कहता है ऐसा सिचुएशन जब फॉर्मल सेक्टर से परसेंटेज बढ़ रहा हो, किसका, इनफॉर्मल सेक्टर, मतलब इनफॉर्मल सेक्टर में अगर workforce बढ़ रहा है, ठीक है, तो वो कहलाएगा इनफॉर्मलाइजेशन। तो यहां पे एक सवाल आया, क्या ये फॉर्मल सेक्टर और इनफॉर्मल सेक्टर क्या होता है? तो जो लोग होते हैं, काम करते हैं, वर्कर्स, है ना, वो दो प्रकार के सेक्टर में काम कर सकते हैं। एक होता है फॉर्मल सेक्टर। फॉर्मल सेक्टर का मतलब होता है जब लोग, है ना, किसी ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंतर्गत काम कर रहे हैं, लाइक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, पब्लिक एंटरप्राइजेस में, या प्राइ-, या प्राइवेट एंटरप्राइजेस जो है वहां पे, ठीक है। तो ऐसा सिचुएशन जो होता है वो फॉर्मल वर्कर्स होता है, ठीक है। याद रखिएगा ये जो फॉर्मल सेक्टर है काफी तरह का सुविधाएं भी देता है कहीं ना कहीं, कौन किसको, वर्कर को, ठीक है। लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर क्या होता है? इनफॉर्मल सेक्टर एक अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर होता है जो ऐसे प्राइवेट एंटरप्राइजेस को शामिल करेगा जिसमें 10 से कम वर्कर शामिल होते हैं। देखिए फॉर्मल सेक्टर में याद रखिएगा, जब हा-, कोई प्राइवेट सेक्टर अगर हायर कर रहा है लेबर को और वो 10 या 10 से ज्यादा को हायर कर रहा है, ठीक है, तब वो फॉर्मल सेक्टर में आएगा, तब जितने भी सुविधाएं हैं लाइक प्रोविडेंट फंड वगैरह वो सब चीजें दिया जाएगा, ठीक है, सिक्योरिटी दिया जाएगा, राइट। लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर में क्या हो जाएगा, अगर कोई प्राइवेट सेक्टर 10 या 10 से कम वर्कर्स को अपने कंपनी में रख रहा है, मतलब अपना कोई बिजनेस में रख रहा है, तो वो इनफॉर्मल सेक्टर है, वहां पे किसी प्रकार का मतलब सिक्योरिटी नहीं दी जाती है, वहां किसी प्रकार का प्रोविडेंट फंड वगैरह नहीं दिया जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो अगर एक सवाल आता है अक्सर कि फॉर्मल वर्कर और इनफॉर्मल वर्कर में डिफरेंसेस क्या होता है बताइए, तो फॉर्मल वर्कर क्या होगा, वर्क इन ऑर्गेनाइज सेक्टर, किसी ऑर्गेनाइज सेक्टर में जहां रूल रेगुलेशन के तहत वो काम करेंगे। जबकि इनफॉर्मल वर्कर्स क्या होगा, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं, जहां पे किसी तरह कोई रूल वगैरह नहीं होता है। Are entitled to social security benefit like provident fund, gratuity, pension. मैंने कहा ना अभी जो फॉर्मल वर्कर्स होते हैं उन्हें पीएफ, सिक्योरिटीज वगैरह दी जाती है, बट इनफॉर्मल वर्कर्स को वैसा कोई बेनिफिट नहीं मिलता है, ठीक है। फॉर्मल वर्कर ट्रेड यूनियन बनाते हैं, इनफॉर्मल वर्कर वैसा कुछ नहीं कर पाते हैं, कम वर्कर्स है ना, क्या यूनियन बनाएगा, ठीक है। Formal worker protected by various labour law against uncertainties of the market. बहुत सारे लेबर लॉ वगैरह जो है उसके तहत प्रोटेक्शन दी जाती है फॉर्मल वर्कर्स को, जबकि जो इनफॉर्मल वर्कर्स हैं they remain unprotected by the labour law, है ना, क्योंकि उन लोगों के लिए लेबर लॉ है ही नहीं, ठीक है। तो ये यहाँ पे था हमारा, अभी क्या बताया मैंने आपको, फॉर्मल फॉर्मलाइजेशन और इनफॉर्मलाइजेशन, मतलब, अ, आपको आज अभी डिस्कस मैंने कर दिया क्या क्या चीजें, casualisation, informalisation of workforce, है ना, distributionofworkforce या लेबर फोर्स, क्लियर है। तो <clears throat> आज का ये वीडियो आपका यहीं तक रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के आगे का पार्ट लेकर के आऊंगा, जिसमें डिस्कस करेंगे Unemployment का मीनिंग, उसके कॉजेज, उसके डिफरेंट टाइप्स, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको, आप ये पूरा वीडियोस अच्छे से देख रहे हो, मैं जितना भी वीडियो वन बाय वन अपलोड कर रहा हूं, है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आज कहीं तक धन्यवाद।